श्रोताओं, पेरेंटिंग अपने आप में कला है। हर आयु वर्ग के बच्चों को अलग अलग पेरेंटिंग की ज़रूरत होती है। इससे पहले हमने शिशु से आठ वर्ष और आठ से बारह वर्ष के आयु वर्ग के बच्चों की पेरेंटिंग की बात की और आज हम बात कर रहे हैं बारह से अठारह वर्ष के आयु वर्ग के बच्चों की पेरेंटिंग कैसे की जाए इस बारे में। तो इसके लिए हमने अपने स्टूडियो में आमंत्रित किया है Haripal Pilania जी को। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे स्टूडियो में।
Thank you ma'am.
सबसे पहले यही जानना चाहेंगे सर कि 12 से 18 साल के बच्चों की जो परवरिश होती है उसके लिए पेरेंट्स को क्या क्या बातें ध्यान में रखनी चाहिए?
हाँ मैम, इसको teen एज भी बोलते हैं और adolescence एज भी बोलते हैं।
जी। हम्म हम्म।
मैं समझता हूँ कि ये सबसे कठिन दौर होता है पेरेंट्स के लिए और शायद बच्चों के लिए भी उतना ही कठिन होता है।
हम्म। जी बिल्कुल।
बच्चा बचपन से जवानी के बीच का एक ये जो ट्रांजिट फेस है, इसमें फिजिकल, इमोशनल, मेंटल काफ़ी सारे चेंजेस के थ्रू गुजरता है जैसे। तो इसके कुछ न कुछ बायो प्रोडक्ट्स भी होते हैं और हम अलग अलग चीज़ों पे थोड़ी डिटेल से बात करेंगे।
हम्म हम्म। जी।
बाकी सबसे ज़्यादा जो इश्यूज इस एज में हैं, एक तो एंगर है बच्चे का, लेजीनेस जैसे है, काफ़ी पेरेंट्स का होता है बहुत लेजी हो गया है, डिसोबीडेंस है, आइडेंटिटी क्राइसिस जैसे बच्चे की इस एज में होते हैं। उसके अलावा पीयर प्रेशर भी कई बार बढ़ जाता है और पेरेंट्स की कंपनी को अवॉइड करके दोस्तों की कंपनी को ज़्यादा इंजॉय करता है।
हम्म हम्म।
पेरेंट्स इस एज में कंट्रोल चाहते हैं, जितना पेरेंट्स कंट्रोल चाहते हैं बच्चा उतनी आज़ादी चाहता है।
बिल्कुल। सर, एक बात ये भी है कि बच्चा जो होता है, हर बच्चा पढ़ाई में तेज़ नहीं होता। एक तरह से हम कहें तो अचीवर होते हैं कुछ और कुछ नहीं होते।
जी
तो उन बच्चों को कैसे डील करना चाहिए पेरेंट्स को?
हाँ, टीनेज में एक चीज़ है, जो बच्चे अच्छा कर रहे हैं, अचीवर हैं, जो अपने उससे एकेडमिक से सेटिस्फाई हैं, they they are happy, confidence उनमें अच्छा है, उनको डील करने में टीनेज में पेरेंट्स को थोड़ी सी कम समस्या आती है। ऐसा नहीं बिल्कुल नहीं आती, उनके कंपेरेटिवली जो नॉन अचीवर हैं या नॉट टू अचीव्ड उस कैटेगरी में भी नहीं हैं जैसे।
जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो ये सारा मामला इस चीज़ का है कि जो बच्चे अच्छा कर रहे हैं उनको उसमें मज़ा आ रहा है, वो और एफर्ट्स करते जाते हैं और अच्छा करते जाते हैं, तो उनकी एनर्जी पॉजिटिव प्रोडक्टिविटी में चैनलाइज हो जाती है।
अभी आपने शुरू में बात की कि उनमें एंगर इश्यूज हो जाते हैं या फिर आज़ादी उनको चाहिए होती है या और बहुत सी प्रॉब्लम्स होती हैं जो युवा अपने आप में महसूस करते हैं इस टीन एज में। तो उनके प्रति कैसे पेरेंट्स उनको डील करें, ये आप हमारे श्रोताओं को बताइए कि जैसे जैसे उनमें चेंजेस होते हैं तो वो कैसे पता करें और कैसे उसको सॉर्ट आउट करें।
एक तो मुझे लगता है कि चिड़चिड़े भी हो जाते हैं बच्चे और एंगर भी है, ये आसपास की चीज़ें हैं।
जी।
तो सबसे सही तरीका तो मुझे ये लगता है कि बच्चों के साथ आप ईज पे डील करें, थोड़ा सा आप ईज पे रहें।
जी।
और जब ख़ास तौर से कभी बच्चा किसी चीज़ को लेकर गुस्सा है, इवन छोटी सी चीज़, सब्जी में नमक ज़्यादा हो गया फॉर एग्जांपल, इस पे बच्चा एकदम से उछल के पड़ सकता है।
हम्म हम्म।
मतलब पता नहीं कोई और चीज़ होगी दिमाग में, किसी क्लास में बच्चे से कोई झगड़ा हुआ है, कोई टीचर से कोई इश्यू है, वो कई बार मम्मी पे आके निकल जाता है।
हम्म। जी।
तो आप उस पर एक तो रिएक्ट ना करें। मैं इसका ये सोचता हूँ कि ईंट का जवाब पत्थर से ना दें, तो आपको पोलाइटली उससे डील करना है।
बिल्कुल।
बच्चा इमेच्योर है, आप तो मैच्योर हैं।
जी।
जी, आपका रिएक्शन एकदम से उसी लेवल का नहीं हो, ये मेरा इसमें सजेशन है।
बच्चों के लेवल पे जाके हम उन्हें डील कर सकते हैं आपके हिसाब से।
जी।
और इस एज में हार्मोनल चेंजेस भी होते हैं सर जो देखे गए हैं, तो उनकी वजह से स्वभाव में क्या अंतर आ सकता है बच्चों में?
आ, वैसे तो एक ये बात भी, टीनेज में तो हम भी आए होंगे, उस वक्त शायद मीडिया का या एक अवेयरनेस का इतना ज़माना नहीं था।
जी।
आजकल बच्चों को कुछ ज़्यादा पता हो गया है कि टीनेज हैं और शायद उसका फ़ायदा भी उठाते हैं, मुझे ऐसा लगता है।
हम्म हम्म।
तो हार्मोनल चेंज का जैसा है कि एक तो बॉडी मैच्योर हो रही है, बच्चों को हल्की हल्की दाढ़ी लड़कों को आनी शुरू हो जाती है, उनकी आवाज़ भारी हो जाती है जैसे, ठीक है।
हम्म हम्म।
और इमोशनल का है जैसे आइडेंटिटी क्राइसिस सबसे ऊपर आता है इसमें।
जी।
बच्चे काफ़ी काफ़ी देर तक शीशे के आगे खड़े रहेंगे, चाहे लड़का है या लड़की है, ठीक है। मैं कैसा दिखता हूँ, मैं कैसा लगता हूँ, मेरे दोस्तों में, मेरे क्लासमेट्स में मेरी एक्सेप्टेंस क्या है, कितनी है, तो उस सोच में बच्चा ज़्यादा टाइम बिताता है इस उम्र में, ख़ास तौर से शुरू शुरू में जब उसमें टीनेज आई है, आती है।
जी। तो ये आपके ख्याल से सामान्य चीज़ें हैं, इस पे ओवर रिएक्ट नहीं करना चाहिए।
हाँ, बिल्कुल नॉर्मल चीज़ है। हाँ हाँ, बिल्कुल ओवर रिएक्ट नहीं करना चाहिए इस चीज़ पे।
एक और चीज़ें जो इस एज में देखने में आई हैं कि बच्चे दोस्तों को ज़्यादा लाइक करते हैं, parents को अवॉइड करते हैं और एक अपना स्पेस चाहते हैं, आज़ादी चाहते हैं, वो कहाँ तक सही है आपके हिसाब से?
हाँ, ये सच है। Parents की कंपनी को बच्चे ज़्यादा इंजॉय नहीं कर पाते, ख़ास तौर से उन parents की जो हर वक्त बच्चों को ज्ञान देते रहते हैं, हर वक्त उनके करियर की, उनकी पढ़ाई की बातें करते रहते हैं। और रही दोस्तों की, दोस्त ऑफ कोर्स उनकी कंपनी को इसलिए एंजॉय करते हैं क्योंकि वहाँ पे उनको रिपोर्टिंग नहीं करनी होती। हर बार ये नहीं बताने होते कि आज मेरे मार्क्स कितने अच्छे थे, आज मेरा दिन क्लास में कितना अच्छा था। वो दोस्त ऐसी चीज़ें नहीं पूछते, इसलिए वो ज़्यादा अच्छे लगते हैं।
हम्म हम्म। जी। कई बार ऐसा भी होता है सर कि दोस्तों के इन्फ्लुएंस में बच्चे अपना करियर चुन लेते हैं और बाद में वो कंफ्यूज हो जाते हैं, बाद में उन्हें लगता है कि हमने जो किया वो गलत किया।
<laughs> ये लगने में तो बहुत साल लग जाते हैं, गलत था या सही था। हाँ, ये ज़रूर है कि इस उम्र में बच्चे जैसे करियर चूज़ करने का एक मौका आता है तो इन्फ्लुएंस होते हैं दोस्तों से।
हम्म हम्म।
तो इसमें मेरा ये सजेशन है parents के लिए कि आप काउंसलर से बच्चे को एक तरह से उसकी एक कोई सेशन कराएं, एक सीटिंग कराएं काउंसलर के साथ।
जी।
और जब मैं काउंसलर बोलता हूं तो ये नहीं जो आमतौर पे करियर काउंसलिंग के नाम पे जो मेडिकल इंस्टीट्यूट्स हैं, कोचिंग सेंटर्स हैं, उनमें सारे बच्चों को मेडिकल की ही अपॉर्चुनिटी, पॉसिबिलिटी नज़र आती है कि सारे बच्चों में बहुत पोटेंशियल है, ये तो डॉक्टर बनने के लिए बिल्कुल तैयार है।
हम्म हम्म। हम्म।
मैंने ऐसे सेशंस होते देखे हैं। आईआईटी वाले हैं, वो बोलते हैं आ ये तो बिल्कुल आईआईटी का कैलिबर है, क्लैट और ये। तो मैं उनको काउंसलर नहीं मानता जो क्वालिफाइड हैं, सर्टिफाइड हैं। उसमें वो बच्चे के दो तीन इवेल्युएशंस प्रोसीजर्स हैं, उस पर इवेल्युएट करेंगे। जैसे उसमें एक तो होता है एप्टीट्यूड टेस्ट, एक होता है कॉम्पिटेंसी।
जी। हम्म।
कई बार बच्चे फैंटेसी और इंटरेस्ट के हिसाब से भी समझते हैं कि ये करियर अच्छा है।
हम्म हम्म।
तो उसका जो काउंसलर होते हैं, काफ़ी लंबा चौड़ा क्वेश्चनेयर होता है और उसके बाद बच्चे को वो गाइड करते हैं कि ये मैनेजमेंट की तरफ इस बच्चे में पोटेंशियल मुझे ज़्यादा लग रहा है, उसमें ज़्यादा अच्छा कर सकता है, या साइंस की तरफ इसका ज़्यादा इंटरेस्ट है, या लॉजिकल में कुछ ज़्यादा अच्छा उसका एप्टीट्यूड दिखता है तो ये लॉ की तरफ जा सकता है। तो मेरी राय में करियर चूज़ करने के लिए एक काउंसलर की सलाह ली जानी चाहिए।
आजकल आप देख ही रहे हैं कि कंपटीशन का बहुत बोलबाला है, हर जगह कंपटीशन है, प्रतिस्पर्धा है। तो आपको क्या लगता है कि कंपटीशन बच्चे कैसे करें? कंपटीशन में किन बातों का ध्यान रखना चाहिए उनको कंपटीशन करते वक्त?
बच्चा मैम रोज़ रोज़ ही कंपटीशन से गुजर रहा है एक्चुअली।
जी।
क्लास में हो सकता है, उसके रिलेटिव्स के बच्चों के साथ हो सकता है। ये फ्यूचर में 10 साल के बाद बच्चा 24-25 साल 23 साल में जाके क्या करेगा, वो तो बहुत दूर का कंपटीशन है। वो डेली बेसिस के कंपटीशंस भी मुझे लगता है parents शायद टीचर्स क्रिएट करते हैं। तो इसमें मेरा एक छोटा सा सजेशन है कि यदि बच्चा खुद से कम्पीट करेगा, खुद के साथ वो कम्पीट करेगा, तो उसका आउटकम ऐसे रहेगा कि वो ज़्यादा एफर्ट्स करेगा, उसका कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा, उसकी परफॉर्मेंस इंप्रूव होगी और ये एक सेटिस्फैक्शन बढ़ेगा बच्चे में।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
खुद से कंपटीशन, सेटिस्फैक्शन और ग्रोथ होगी बच्चे की।
जी।
एट द सेम टाइम यदि बच्चा औरों से कंपटीशन करता है तो बच्चे में फ्रस्ट्रेशन बढ़ती है।
हम्म हम्म।
आउटकम के तौर पे यह है कि वो ओवर थिंकिंग में चला जाता है बच्चा, उसका कॉन्फिडेंस लो होने लगता है क्योंकि उनकी परफॉर्मेंस हो सकता है बहुत अच्छी रही हो और ऑल टुगेदर उसकी परफॉर्मेंस फिर गिरने लग जाती है क्योंकि उसके एफर्ट्स घट जाते हैं।
जी।
तो कंपटीशन बच्चा खुद के साथ करे, कल से थोड़ा सा आज बेहतर क्या कर सकता हूं, उस पर फोकस करे बच्चा।
बिल्कुल बिल्कुल। और कई बार ऐसा होता है सर, देखने में आता है कि parents सिर्फ पढ़ाई पे फोकस करना चाहते हैं बच्चे का कि अ, सिर्फ पढ़ाई पे ध्यान दो, इधर उधर कहीं मत देखो, मतलब उसके जो अ, शौक होते हैं, हॉबीज़ होती हैं, वो भी उनमें कहीं दब के रह जाती हैं। आपको क्या लगता है कि इन सब के बीच हॉबीज़ पर भी ध्यान देना चाहिए?
पढ़ाई का तो ऐसा है Parents का कि बच्चा दो घंटे से, मान लो आठवीं क्लास में है या दसवीं क्लास में, दो घंटे से बैठ के पढ़ रहा था और पापा ऑफिस से आते हैं और तब भी जस्ट दस मिनट पहले बच्चे ने टीवी चलाया है तो एकदम से पापा का रिएक्शन है, सारा दिन टीवी देखता रहता है।
जी।
मैंने बोलते हुए सुना है मम्मियों को, सारा दिन मोबाइल में घुसी रहती है, सारा दिन टीवी देखती रहती है।
हम्म हम्म।
कितनी इररेलेवेंट स्टेटमेंट है, कितनी इमेच्योर स्टेटमेंट है Parents की।
हम्म हम्म।
अब बच्चा सोचता है छः सात घंटे school में आना जाना भी रहा, school भी लगा, ये सारा दिन कैसे बोल रहे हैं, क्या सोच के बोल रहे हैं।
<laughs> सही बात है।
तो इसमें मैं समझता हूँ हॉबीज़ को तो एक बार के लिए हम इसमें अलग रखते हैं। एकेडमिक की बात है जहाँ तक, बच्चा चार घंटे, तीन घंटे, दो घंटे डिपेंडिंग किस एज का है, वो अपने आप पढ़ रहा है।
हम्म।
जैसे आपको बच्चा पढ़ते हुए दिखे, आपको उसको अप्रिशिएट करना है कि वाह मेरा बच्चा बहुत ध्यान से पढ़ता है, मेरा बच्चा बहुत मन लगा के पढ़ रहा है। इसकी बजाय कि वो टीवी देखते हुए मिले और फिर आप उस पर आप कोई कमेंट कसें या उसको ताना कसें। तो find a child doing something right, और राइट तो उसकी पढ़ाई की बात कर रहे हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो जैसे आपको जितनी बार पढ़ते हुए बच्चा मिले, एक दो बार आपको जरूरी बोलना, वाह आजकल मेरी लड्डू, मेरा लड्डू बहुत मेहनत कर रहा है, बहुत अच्छा कर रहा है। उससे बच्चा ज़्यादा अच्छे की तरफ जाएगा, ज़्यादा अच्छा करेगा।
अप्रिसिएट मतलब अच्छा करे तो अप्रिसिएशन ज़रूरी है उसके लिए।
लगातार लगातार मुझे लगता है ज़रूरत है।
जी।
दूसरी इसमें हॉबी की बात है, बच्चों को मैंने पिछले उसमें भी बात की थी, हर एज के बच्चों को एक घंटे के आसपास स्पोर्ट्स में, खास तो जहाँ पे उसका पसीना निकले, ज़रूर टाइम देना चाहिए। और टीन एज के लिए मेरा खास सजेशन है, बच्चा म्यूजिक में कोई इन्वॉल्व हो, डांस है, कोई स्पोर्ट्स एकेडमी में जाए या कोई ड्रामा है, ड्रामा क्लब है, गार्डनिंग करे बच्चा, कोई भी एक ऐसी साइकिलिंग करे, कोई ऐसी चीज़ करे जिसमें आधा घंटा चालीस मिनट कम से कम बच्चा ज़रूर अपनी हैप्पीनेस ग्राफ उसका बढ़ेगा, अपने उसके लिए करे, वो मस्ट है ये।
जी। हॉबी को आगे बढ़ाना भी बहुत ज़रूरी है पढ़ाई के साथ, आपको लगता है क्योंकि एक तरह से स्ट्रेस हो जाता है जब, तो उस लेवल पे शौक जो हैं होते हैं आपके, वो बहुत काम आते हैं।
जी।
तो हरिपाल जी, आज के इस सेशन में आपने बहुत ही वैल्यूएबल बातें बताई हमारे Parents के लिए, हमारे श्रोताओं के लिए। आप आए स्टूडियो में, इतना वक्त दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you, thank you.